नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। विश्व हृदय दिवस के अवसर पर निःशुल्क चिकित्सा परामर्श पखवाड़ा। इन पौधों को लगाने के लिए किसानों को सरकार दे रही बम्पर सब्सिडी। Bihar से गुजरने वाली 18 ट्रेन के समय में बदलाव। वर्ल्ड कप 2023 वार्म अप मैच के लिए गुवाहाटी पहुंची टीम इंडिया। एशियन गेम्स 2023 में दिख रहा भारत का दमदार प्रदर्शन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BSSC CGL में सफल अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इस दिन से। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने BSSC CGL यानी कि Bihar कर्मचारी चयन आयोग तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त मुख्य परीक्षा में पास हो चुके हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा इस परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तारीख जारी कर दी गई है, जिसके तहत प्रमाण पत्रों का सत्यापन की शुरुआत 5 अक्टूबर से होने वाली है, जो कि 9 अक्टूबर 2023 तक की जाएगी। बता दें कि इस दौरान अभ्यर्थियों को एक घोषणा पत्र देना होगा जिसमें सभी तरह की जानकारी शामिल होगी कि उनके द्वारा सौंपे गए प्रमाण पत्र सही हैं। बता दें कि सभी चयनित अभ्यर्थियों के लिए अलग अलग दिन निर्धारित किए गए हैं, जिसके आधार पर अभ्यर्थी को एक घंटा पहले आना होगा। मालूम हो कि अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों की जांच के लिए दो पालियों में बुलाया गया है। पितृपक्ष मेले में पहले दिन पहुंचे पच्चीस हजार तीर्थयात्री। बीते दिन से Bihar के गया में विश्व प्रसिद्ध Pitru Paksha मेले की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में मिली जानकारी के अनुसार मेले के पहले दिन देश के विभिन्न राज्यों से करीब पच्चीस हजार तीर्थयात्री यहां पहुंचे थे, जिनमें से अधिक तीर्थयात्रियों के द्वारा अपने कुल पंडा के निर्देशन में फल्गु नदी के देवघाट, विष्णुपद व अक्षयवट वेदी पर पितरों की आत्मा की शांति व मोक्ष प्राप्ति की कामना को लेकर पिंडदान, श्राद्ध कर्म व तर्पण का कर्मकांड पूरा किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिंडदान चौदह अक्टूबर तक किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम आज यानी कि Pitru Paksha मेले की दूसरे दिन की बात करें तो आज मोक्षदानी फल्गु नदी व देवघाट पर पिंडदान किया गया। वहीं अगर Pitru Paksha मेले में हुए तैयारियों की बात करें तो सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए छह हजार अतिरिक्त बलों की तैनाती की गई है। वहीं इसके अलावा गया शहर में स्थित नौ थानों से दस दस बाइक गश्ती वाहन के पुलिसकर्मी आधुनिक तकनीक से लैस होकर सक्रिय रहेंगे। विश्व हृदय दिवस के अवसर पर निःशुल्क चिकित्सा परामर्श पखवाड़ा। आज यानी कि उनतीस सितंबर को विश्व हृदय दिवस है। ऐसे में इस अवसर पर Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों में निःशुल्क चिकित्सा परामर्श पखवाड़ा की शुरुआत की गई है, जो कि 12 अक्टूबर 2023 तक चलेगी। ऐसे में जीवन को खुशहाल और रोग मुक्त रखने के लिए विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार रक्तचाप और मधुमेह की नियमित जांच करानी चाहिए। इसके अलावा रक्त के अलावा नियमित रूप से कोलेस्ट्रॉल की जाँच कराएं, नियमित व्यायाम करें, संतुलित आहार लें एवं तनाव मुक्त जीवन अपनाएं, तंबाकू का सेवन न करें और वजन की नियमित जांच करवाएं। बता दें कि निःशुल्क चिकित्सा परामर्श पखवाड़ा से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर 104 पर संपर्क किया जा सकता है।
मद्य निषेध व उत्पाद विभाग में SI भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा के प्रवेश पत्र जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने मद्य निषेध व उत्पाद विभाग में SI भर्ती के लिए परीक्षा दिया था और पास हो गए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा Bihar में मद्य निषेध व उत्पाद रजिस्ट्रेशन विभाग व Bihar फायर सर्विसेज में सब इंस्पेक्टर भर्ती के अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए Admit card जारी कर दिया गया है, जिससे अभ्यर्थी आयोग की website B P S S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपने Admit card को डाउनलोड कर सकते हैं। इस बारे में आयोग के अध्यक्ष के एस द्विवेदी के द्वारा बताया गया है कि अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक शारीरिक परीक्षा के बाद अंतिम परिणाम जारी कर दिए जाएंगे। बता दें कि शारीरिक दक्षता परीक्षा 12 अक्टूबर 2023 को होने वाली है। Bihar से गुजरने वाली 18 ट्रेन के समय में बदलाव। PUMRE के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Virendra Kumar के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार रेलवे की ओर से 1 अक्टूबर से दानापुर मंडल की 18 ट्रेनों के परिचालन के समय में बदलाव करने का ऐलान कर दिया गया है। बता दें कि इसको लेकर नया टाइम टेबल भी जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि जिन ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया गया है उनमें गाड़ी संख्या एक तीन दो तीन छह दानापुर साहिबगंज एक्सप्रेस, एक तीन चार शून्य दो दानापुर भागलपुर एक्सप्रेस, एक पाँच पाँच दो आठ पटना जयनगर एक्सप्रेस, एक दो तीन पाँच शून्य नई दिल्ली गोड्डा एक्सप्रेस, एक एक चार दो सात पुणे जसीडीह एक्सप्रेस, एक आठ छः दो पाँच पूर्णिया कोट हटिया एक्सप्रेस, शून्य तीन दो छः आठ पटना किऊल पैसेंजर, शून्य तीन छः एक दो सासाराम पटना पैसेंजर, शून्य तीन तीन सात छः बक्सर पटना पैसेंजर, गया पटना पैसेंजर, शून्य तीन छः दो शून्य सासाराम आरा पैसेंजर, शून्य तीन छः सात दो सासाराम आरा पैसेंजर, दो दो तीन चार सात और दो दो तीन चार आठ पटना हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस, दो दो तीन चार नौ और दो दो तीन पाँच शून्य पटना रांची वंदे भारत एक्सप्रेस, एक पाँच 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 और एक पाँच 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 छः Bapudham Hilsa Fatuha MEMU passenger special और एक आठ छः एक सात और एक आठ छः एक आठ रांची न्यू गिरिडीह एक्सप्रेस के नाम शामिल हैं। राज्य के एक सौ चौहत्तर प्रखंडों में खुलेगा दीदी अधिकार केंद्र। काम के सिलसिले में प्रखंड दफ्तर आने वाले लोगों को कर्मचारियों के संपर्क में आने में किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसको लेकर राज्य के एक सौ चौहत्तर प्रखंडों के केंद्र प्रखंड परिसर में दीदी अधिकार केंद्र खोले जाएंगे, जिनमें जीविका समूह से चयनित एक दीदी अधिकार दीदी बैठेगी, जिनका काम लोगों को संपर्क कर्मचारियों से कराने का होगा। मालूम हो कि इसको लेकर भवन के लिए जीविका की ओर से विभाग को चिट्ठी भेज दी गई है। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि दो महीने के भीतर प्रखंडों में दीदी अधिकार केंद्र खोले जाने की शुरुआत कर दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिकार दीदी ब्लॉक पर होने वाले कामों की निगरानी करेगी और साथ ही उन लोगों पर भी अपनी नजर बनाए रखेगी जो दलाली और अधिक पैसे लेकर काम करते हैं। वहीं दीदी के द्वारा किए जा रहे कार्यों पर सी एल एफ यानी कि क्लस्टर लेवल फेडरेशन के द्वारा नजर रखा जाएगा।
छपरा में दो तस्कर समेत शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि ताजा मामला छपरा के भगवान बाजार थाना के पास भगवान बाजार रोड का है, जहाँ सारण उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक मारुति सुजुकी गाड़ी से कुल दो सौ दस लीटर अवैध देशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान रमाकांत पुरी और रोशन कुमार के रूप में की गई है। फिलहाल दोनों तस्करों को जेल भेज दिया गया है। Bihar में जल्द होगा वॉलीबॉल लीग का आयोजन। राज्य खेल प्राधिकरण की ओर से Bihar के चार जिलों में वॉलीबॉल लीग का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें आठ टीमें शामिल होंगी। बता दें कि इस संबंध में खेल प्राधिकरण के डीजी रविंद्रन संकरन के द्वारा बताया गया है कि Bihar वॉलीबॉल प्रीमियर लीग राज्य के चार जिलों में किया जाएगा, जिसमें भागलपुर, बेगूसराय, छपरा और Bihar की राजधानी पटना शामिल है। Bihar राज्य खेल प्राधिकरण, Bihar वॉलीबॉल स्टेट एसोसिएशन और unique Kota tech event partner के रूप में मिलकर काम करने के लिए तैयार है। जल्द ही इसकी घोषणा की जाएगी। विजेता टीम को सात लाख पचास रुपए व उप विजेता के लिए पांच लाख रुपए और थर्ड प्राइज तीन लाख रुपए रखे गए हैं। बाकी बचे पांच टीम जो वॉलीबॉल प्रीमियर लीग में खेलेंगे, उन्हें भी एक एक लाख रुपए नगद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इन पौधों को लगाने के लिए किसानों को सरकार दे रही बम्पर सब्सिडी। अगर आप भी उन लोगों में हैं जो खेती और किसानी से जुड़े हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि राज्य के पंद्रह जिलों के किसानों को मुख्यमंत्री बागवानी मिशन योजना के तहत Bihar सरकार के कृषि विभाग के द्वारा फलदार पौधे जैसे आम, लीची और अमरूद इत्यादि के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए प्रति हेक्टेयर तय लागत साठ हजार रुपए पर पचास प्रतिशत यानी कि तीस हजार रुपए अनुदान के रूप में दिए जा रहे हैं। किसानों को यह अनुदान की राशि सरकार की ओर से तीन चरणों में उपलब्ध करवाई जाती है। मालूम हो कि Bihar के जिन पंद्रह जिलों के किसानों को इस योजना का लाभ मिलेगा उनमें भोजपुर, कैमूर, लखीसराय, मधेपुरा, नवादा, अरवल, सारण, बक्सर, गोपालगंज, जहानाबाद, शेखपुरा, शिवहर, सीतामढ़ी, सिवान और सुपौल जिला शामिल है। भोजपुरी सिंगर Gunjan Singh ने की चुनाव लड़ने की घोषणा। बीते दिन Bihar के नवादा जिले के रजौली में Bhojpuri singer Gunjan Singh football tournament का उद्घाटन करने के लिए अमवा गांव पहुंचे थे, जहां उन्होंने सभी को संबोधित करते हुए कहा कि खेल जगत में परचम लहराने वाले सभी खिलाड़ियों को मेरी ओर से बधाई है। उन्होंने कहा कि मैं आपके घर का ही भाई हूं और इस बार सांसद के उम्मीदवार के तौर पर नवादा से चुनाव लड़ूंगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Gunjan Singh के चिराग पासवान की पार्टी की तरफ से चुनाव लड़ने की संभावना जताई जा रही है। मालूम हो कि इस दौरान Gunjan Singh के समर्थकों की भारी भीड़ देखने को मिली और साथ ही उनके साथ सेल्फी लेने के लिए भी काफी भारी भीड़ देखने को मिली।
मनोज झा का समर्थन करने पर लालू प्रसाद को आनंद मोहन ने दी चेतावनी। राज्यसभा सांसद मनोज झा का समर्थन करने पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को आनंद मोहन के द्वारा चेतावनी देते हुए कहा गया है कि अगर हम किसी के साथ हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम राजनीतिक तौर पर भिखमंगा हैं। उन्होंने कहा कि अगर आप हमें एक या दो विधानसभा सीट पर समर्थन करेंगे तो हम दो विधानसभा सीट पर हमारा समर्थन करेंगे। अगर आप एक लोकसभा सीट पर हमें समर्थन करेंगे तो हम आपको चालीस लोकसभा सीट पर समर्थन करेंगे। हम अन्याय के खिलाफ लड़ने वालों में हैं और मरते दम तक कमजोर और अन्याय के खिलाफ लड़ते रहेंगे, इसलिए हम इसकी परवाह नहीं करते कि कोई कौन सी पार्टी किसके साथ खड़ा है। मनोज झा ने संसद में कहा कि न्यायपालिका में ठाकुर बैठा है, संसद में ठाकुर बैठा है, अपने अंदर के ठाकुर को मारो। मैं पूछता हूं कि संसद में कौन बैठा है, न्यायपालिका में कौन बैठा है। सीएम नीतीश के पीएम बनने को लेकर भाई वीरेंद्र के बयान पर प्रशांत किशोर का तंज। Bihar की बदतर स्थिति की चिंता छोड़ अब आरजेडी विधायक भाई वीरेंद्र का बयान चर्चा में है कि अगला पीएम Bihar से होना चाहिए और कहा कि नीतीश कुमार पीएम उम्मीदवार के तौर पर सबसे योग्य हैं। सूबे के लोगों के हक में हमेशा आवाज बुलंद करने वाले जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार पर हमला करते हुए कहा कि आज Bihar देश का सबसे गरीब राज्य है और नीतीश कुमार सबसे बड़े अहंकारी मुख्यमंत्री हैं। देश में Bihar सबसे फिसड्डी है और नीतीश कुमार बात ऐसे करते हैं जैसे सब कुछ उन्होंने ही कर दिया हो। आज आरजेडी के जीरो एमपी है, लेकिन प्रधानमंत्री से नीचे की बात ही नहीं करते। आज भारत का प्रधानमंत्री कौन होगा वो ये तय कर रहे हैं। देश में Bihar सबसे गरीब और फिसड्डी है और नीतीश कुमार बात ऐसे करेंगे जैसे उन्होंने Bihar को अमेरिका बना दिया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, मगर आज उनकी हालत अंधों में काना राजा की है। लालू प्रसाद यादव के ये करीबी रोने लगे चिल्ला चिल्लाकर। मोतिहारी में आरजेडी के हुए कार्यक्रम में कल्याणपुर विधायक मनोज यादव के द्वारा कुछ कार्यकर्ता की पिटाई करते हुए लालू यादव के करीबी कहे जाने वाले पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष और मोतिहारी के पूर्व लोकसभा प्रत्याशी विनोद श्रीवास्तव को जिले में नहीं आने की धमकी दी गई, जिसके बाद विनोद श्रीवास्तव मीडिया से बातचीत करते हुए रोने लगे और उन्होंने कहा कि पूर्वी चंपारण की जनता ने जो प्यार और सम्मान दिया है, मैं मरते दम तक सेवा करते रहूंगा। उन्होंने कहा कि तुमको यहाँ से भगा देंगे, मंच से उतार देंगे, लेकिन जब तक शरीर में खून रहेगा, साहस रहेगा, मैं पूर्वी चंपारण की जनता का सेवा करता रहूंगा। मैं शुरू से आरजेडी में रहा हूं और रहूंगा। उन्होंने कहा कि मैं लालू यादव का सिपाही हूं। एशियन गेम्स 2023 में दिख रहा भारत का दमदार प्रदर्शन। एशियन गेम्स 2023 में भारत के खिलाड़ियों के द्वारा अपना दमदार प्रदर्शन दिखाया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एशियन गेम्स के 10 मीटर एयर पिस्टल में भारतीय महिलाओं ने गोल्ड और सिल्वर मेडल अपने नाम किया है, जिसमें पलक ने दो अंकों पर निशाना साधते हुए 10 metre air pistol women's final में गोल्ड मेडल जीता, तो वहीं दूसरा स्थान लेते हुए ईशा ने दो सात अंकों के साथ सिल्वर मेडल जीता। इसके अलावा टेबल टेनिस में साकेत माइनेनी और रामकुमार रामानाथन ने चीनी ताइपे के जेसन जंग और सुयू हासियू से हार का सामना करते हुए सिल्वर मेडल अपने नाम किया। मालूम हो कि भारत का एशियन गेम्स में दसवां सिल्वर मेडल है। इसके अलावा 50 मीटर राइफल प्रतियोगिता में भारत की ओर से स्वप्निल ऐश्वर्य तोमर और अखिल की जोड़ी ने अपने नाम गोल्ड मेडल किया और अब भारत पदक तालिका में चौथे स्थान पर काबिज है। मालूम हो कि भारत की ओर से अब तक आठ गोल्ड, आठ सिल्वर और बारह ब्रॉन्ज मेडल जीते गए हैं। World cup 2023 warm up match के लिए गुवाहाटी पहुंची टीम इंडिया। 5 अक्टूबर से शुरू होने वाले world cup 2023 warm up match के लिए रोहित शर्मा की अगुवाई वाली भारतीय क्रिकेट टीम अब गुवाहाटी पहुंच चुकी है। बता दें कि बीसीसीआई की ओर से अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर टीम इंडिया के गुवाहाटी पहुंचने का एक वीडियो पोस्ट किया गया है, जिसमें बड़े ही शानदार तरीके से भारतीय टीम का स्वागत करते हुए देखा जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारतीय टीम अपने अभियान का आगाज 8 अक्टूबर से करने वाली है, लेकिन इससे पहले टीमों को दो दो वार्म अप मैच खेलकर परिस्थितियों में ढलने का मौका मिला है। ऐसे में भारत अपना पहला वार्म अप मैच 30 सितंबर को इंग्लैंड के खिलाफ खेलेगा। वहीं टीम इंडिया का अगला अभियान न्यूजीलैंड के खिलाफ तिरुवनंतपुरम में होगा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गौरव तिलकी, अमित यादव, गोनर शर्मा, शैलजा कुशवाहा, आयुष राज, कन्हैया कुमार, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, भान प्रकाश मौर्य, उमेश सिसदेव, सदुल्लाह पलवी, वेद प्रकाश सिंह, रूपा कुमारी, रंगीला भान प्रकाश, राजकिशोर महतो, नुन्नू कोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, एशियन गेम्स 2023 में भारत के अच्छे प्रदर्शन को देखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।